प्रिय भक्तों, क्या आप जानते हैं कि मात्र एक श्लोक का विदिविधान से पाठ करने से संपूर रामायन के जब या पाठ का फल प्राप्त हो सकता है जी हाँ वो श्लोक है एक श्लोकी रामायन आदो रामत पोवनादि गमनं, हत्वाम्रिगं कांचनं, बैदेही हरनं, जटायु मरनं, सुग्रीव संभाशनं, बाली निर्दलनं, समुद्रतरनं, लंका पुरी दाहनं, पश्चाद्रामन कुम्भकर्ण हननं, एतधि रामायनं एक श्लोकी रामायन, ये एक श्लोक बोलने से, वो फल प्राप्त होता है, जो तुलसीदास जी की पूरी रामचरित मानस, और वालमी की जी की पूरी रामायन पढ़ने से प्राप्त होता है, इसलिए, यदि पूरा समय ना हो उन्हें पढ़ने का, तो बस इस श्रोक को पढ़ लीजे सुन लीजे मन में बसा लीजे आपको वही खल प्राप्त होंगे जो आपको पूरी राम चरित मानस और पूरी रामायन पढ़ने से प्राप्त होंगे जैए श्री राम